नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग एक नया टॉपिक स्टडी करने वाले हैं geomorphology में, वो है geosyncline. ठीक है, तो geosyncline क्या होती है इस वीडियो में देखेंगे, और geosyncline की जो थ्योरीज है Kober के द्वारा दी गई है उसको भी स्टडी करेंगे, यानी Kober का geosyncline theory स्टडी करेंगे और geosyncline क्या होती है उसको स्टडी करेंगे। चलिए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों geosyncline जो कॉन्सेप्ट होती है वो हमें हेल्प करती है माउंटेन बिल्डिंग प्रोसेस को जानने के लिए, यानी कि जो माउंटेन्स कैसे बने हैं उसके प्रोसेस को जानने के लिए geosyncline का जो थ्योरीज है, कॉन्सेप्ट है, उसको हेल्प करता है। स्पेशली आपको फोल्ड माउंटेन कैसे बने हैं या लैंडफॉर्म का एवोल्यूशन क्या हुआ उसको हेल्प मिलता है। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं geosyncline होती क्या है। तो geosyncline दोस्तों ऐसा एरिया या ऐसा वाटर बॉडी जो सैलो हो, यानी बहुत ज़्यादा डेप्थ ना हो और वाइड हो, ठीक है, लॉन्ग हो, और उसके चारों ओर एक रिजिड मास यानी माउंटेन्स हो या रिजिड मास हो, तो ऐसे एरिया को क्या बोलते हैं, geosyncline बोलते हैं। फिर से देख लेते हैं geosyncline क्या बोलते हैं। ऐसा एरिया जो वाटर बॉडी हो, ठीक है, ये सैलो हो, सैलो डिप्रेशन हो, और वाइड भी हो, बड़ी भी हो, लॉन्ग भी हो, और उसके चारों ओर एक रिजिड लैंड मास हो, यानी कि माउंटेन्स हो या हिल्स हो, ठीक है, या प्लेटियो हो, ऐसे लैंड मास हो, तो इस वाटर बॉडी को क्या बोलते हैं, geosyncline. ठीक है, तो geosyncline यहीं से क्या होती है कि माउंटेन्स का लोकेशन होता है, यानी माउंटेन्स यहीं से बनती है, स्टार्टिंग में इसको बोलते हैं geosyncline. ठीक है, तो अर्थ को जनरली दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, रिजिड मास और मोबाइल जोन। तो जैसे ये हो गया मोबाइल जोन जहाँ पे वाटर बॉडी है, रिजिड मास जो पर्वत हिम जैसे पर्वत हो गए या प्लेट्यू हो गया, ठीक है, इसको बोलते हैं रिजिड मास। तो मोबाइल जोन ऑफ वाटर को क्या बोलते हैं, geosyncline बोलते हैं, जैसा अभी हम लोग स्टडी किए। तो ये रहा geosyncline क्या होती है, आपको समझ में आएगा I hope. अब देखते हैं geosyncline theory जो Kober के द्वारा दिए गए उसको देख लेते हैं। तो Kober एक्सप्लेन करते हैं कि geosyncline के आ, को ध्यान में रखते हुए माउंटेन्स का कैसे बिल्ड होता है, माउंटेन्स कैसे बोलते हैं। तो माउंटेन्स बिल्डिंग का जो उन्होंने फोर्स माना वो कंट्रैक्शन फोर्स माना, यानी संकुचन शायद बोलते हैं, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शन फोर्स माना। तो कॉन्ट्रैक्शन फोर्स कैसे होता है, जो अर्थ कूल होती है तो उससे कॉन्ट्रैक्शन फोर्स होते हैं और उसकी वजह से वहाँ पे geosyncline क्रिएट होता है और बाद में माउंटेन्स बनते हैं। ठीक है, तो उन्होंने दो जोन और थ्री स्टेजेस को आ, की सहायता से माउंटेन्स बनने का प्रोसेस को उन्होंने एक्सप्लेन किया। तो Kober दो जोन को, दो जोन और थ्री स्टेजेस की हेल्प के माउंटेन्स कैसे बनते हैं उसको एक्सप्लेन किया। तो दो जोन क्या क्या है, एज पर Kober. तो अर्थ में दो टाइप का जोन है, जैसे अर्थ है दो टाइप का जोन है, एक है ओरोजोन या मोबाइल जोन जहाँ से माउंटेन बनती है, यानी कि एक ऐसा लोकेशन जहाँ से माउंटेन बाद में बनती है उसको बोलते हैं मोबाइल जोन। और दूसरा होता है कार्टोजोन या रिजिड जोन, वो इस मोबाइल जोन के सराउंडिंग एरिया को बोलते हैं कार्टोजोन। तो दो टाइप का होते हैं जोन। और फिर थ्री स्टेजेज में बनते हैं, थ्री स्टेजेज में बनते हैं लिथोजेनेसिस, ओरोजेनेसिस और ग्लिप्टोजेनेसिस। तीन स्टेज में माउंटेन्स का बिल्डिंग होता है, ठीक है, Kober के द्वारा। तो geosyncline की हेल्प से बनाया था। सबसे पहला जो स्टेटस है जियो स्टेज है लिथोजेनेसिस। तो इन्होंने बोला लिथोजेनेसिस क्या होती है, सबसे पहले मान लो अर्थ होती है, अर्थ जब हॉट था उस समय जो सरफेस थे एक जैसे ही थे, लेकिन जैसे ही कूलिंग हुआ तो आपको पता होगा जैसे गर्म आप लोहे पे यदि इसको अचानक ठंडा करोगे तो क्या होगा, यहाँ पे संकुचन आएगा, कहीं पे गड्ढे हो जाएंगे, कहीं पे ऊंचा हो जाएगा, ऐसे, ठीक है। तो वैसे ही अर्थ में क्या हुआ, geosyncline क्रिएट हुआ, यानी अर्थ में संकुचन आया, ऐसे हो गया, ठीक है। तो अर्थ में ऐसे हो गया, ऐसे, ठीक है। तो geosyncline यहाँ पे एक डिप्रेशन क्रिएट हो गया और इसके सराउंडिंग में आपको रिजिड मासेस थे, तो कूलिंग की वजह से डिप्रेशन क्रिएट हो गया, इसको बोलते हैं geosyncline. तो फर्स्ट स्टेज लिथोजेनेसिस में क्या होते हैं, geosyncline क्रिएट होते हैं, जैसे ऐसे geosyncline यदि कूल होगा अर्थ तो कंट्रैक्शन से यहाँ पे कुछ डिप्रेशन हो जाएगा, इसको बोलते हैं geosyncline. तो फर्स्ट स्टेज लिथोजेनेसिस में geosyncline क्रिएट होते हैं। फिर दूसरा स्टेज बोलते हैं ओरोजेनेसिस। ओरोजेनेसिस माउंटेन्स का फॉर्मेशन होता है। तो जब geosyncline क्रिएट हो गए यानी डिप्रेशन हो गया और उसके सराउंडिंग में रिजिड लैंडमास हैं, तो क्या होंगे, जैसे बारिश होगी या सन की रेज से वेदरिंग होगा, वेदरिंग से क्या होगा या इरोजन वेदरिंग से यहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक का डिपोजिशन होने लगेगा मोबाइल जोन में या geosyncline एरिया में, क्योंकि ये डिप्रेशन है, यहाँ से रिवर्स में आएंगी, इसी यहाँ पे इकट्ठा हो गई थी, अपने साथ मिट्टी लाएंगे, डिपोजिशन लाएंगे, तो सेडिमेंट्री डिपोजिशन क्रिएट होने लगेगा इस मोबाइल जोन में। तो देखो ओवर द टाइम क्या होंगे, बहुत सारे यहाँ पे सेडिमेंट्री डिपोजिशन आने लगेगा, तो इसका वेट बढ़ने लगेगा। जैसे मान लो आप गुब्बारे में पानी डालते हो धीमे धीमे, तो ये क्या डाउनवर्ड मूव करता है गुब्बारा, ठीक है। जैसे गुब्बारा है डाउन, यहाँ पे बाहर चला डाउनवर्ड मूव करेगा, तो ये डाउनवर्ड मूव करने लगता है ओरोजेनेसिस प्रोसेस में फर्स्ट स्टेज में। फिर बाद में डाउनवर्ड जैसे मूव करेगा तो इधर की ओर ये प्रेशर लगेगा, ठीक है। जो साइड वाला जो रिजिड लैंडमास है वहाँ से प्रोसेस प्रेशर लगेगा। जैसे मान लो ये ऐसे मूव करेगा तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ से प्रेशर लगेगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं कॉम्प्रेशन फोर्स, Kober बोलते हैं कॉम्प्रेशन फोर्स लगता है। तो ओवर द टाइम ये प्रेशर क्या है, ये बहुत ज़्यादा पास आने लगता है, और जब पास आएगा तो फिर यहाँ से आप जैसे मान लो इसको आप दोनों तरफ से प्रेस करोगे तो क्या होगा, यहाँ पे जो सेडिमेंट्री मटेरियल है, यहाँ पे sedimentary material over the period start हुए हैं तो क्या होंगे, ये उठना स्टार्ट कर जाएंगे, ठीक है। जैसे उठना स्टार्ट करेंगे तो ये माउंटेन बनना हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। तो ओरोजेनेसिस प्रोसेस में क्या होता है कि सेडिमेंट्री रॉक यहाँ पे डिपॉजिट होने लगते हैं और डिपॉजिट होने से ऐसे ओवर द पीरियड डिपॉजिट होने लगे और ये डाउनवर्ड मूव करने लगा। ओवर द टाइम क्या हुआ, इधर से लैंडमार्क से क्या कंप्रेशन होने लगा, कंप्रेशन होने से जो सेडिमेंट्री रॉक थे वो ऊपर उठने लगे, ठीक है। तो तीसरा स्टेज में जो इन्होंने बोला कि ग्लिप्टोजेनेसिस, इसमें क्या हो कि ग्रेजुअल इंक्रीज होने लगा जो सेडिमेंट्री वहाँ पे जमा हुआ था उसका, और फिर माउंटेन बनने लगे, ठीक है। तो ग्लिप्टोजेनेसिस में थर्ड स्टेज में क्या माउंटेन बनने लगते हैं और बाद में ये राइज होने लगता है और ओवर द ईयर क्या ये जो राइजेस प्रोसेस है वेदरिंग होने लगती है, इरोजन होने लगती है और दूसरा लैंडफॉर्म बनने लगते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस है Kober का। तो एक बार फिर समरी देख लेते हैं Kober के। तीन स्टेजेज में माउंटेन्स बनते हैं। लिथोजेनेसिस पहला स्टेज में क्या होता है कि geosyncline क्रिएट होता है, यानी कि जो अर्थ जब कूल होती है संकुचन से क्या होती है, कहीं जगह डिप्रेशन हो जाती है और कहीं जगह ऊंचा हो जाती है, तो यहाँ पे geosyncline क्रिएट होगा। दूसरा स्टेज में ओरोजेनेसिस में geosyncline एरिया में सेडिमेंट्री डिपॉजिट होने लगे फ्रॉम रिजिड लैंड मास, और बाद में इसका भार से रिजिड, इसका जो सेडिमेंट्री है उसके भार से जो geosyncline एरिया डाउनवर्ड मूव करने लगा और उसकी वजह से दोनों तरफ से कंप्रेशन फोर्स लगा और कंप्रेशन फोर्स सेडिमेंट्री रॉक यहाँ पे है, कंप्रेशन फोर्स लगेगा तो सेडिमेंट्री रॉक क्या आएंगे, ऊपर उठने लगेंगे और फिर यहाँ से माउंटेन बनने लगा ग्लिपोजेनेसिस में, ठीक है। तो ऐसा इन्होंने प्रोसेस बताया है। इसका क्रिटिसिज्म एक ही है कि इतना ज़्यादा संकुचन या कॉन्ट्रैक्शन फोर्स नहीं होता है कि इतनी बड़ी माउंटेन्स बन जाए। जैसे हिमालय का आप देखोगे तो इतना ज़्यादा दोनों तरफ से फोर्स आप नहीं बोल सकते हो कि कंप्रेशन फोर्स से माउंटेन बनने लगे सेडिमेंट्री रॉक से, ठीक है। तो ये इसका क्रिटिसिज्म रहा Kober का। तो I hope दोस्तों आपको geosyncline और Kober का जो थ्योरीज था आपको समझ में आ गया होगा और पसंद में आएगा, ठीक है। तो thank you for watching, please comment करके जरूर बताना कि वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.